जिनके पास किसी के पास दो मरले, पांच मरले, दस मरले, ऐसे कुछ जगा है, उनको कोई नुक्सान नहीं होने वाला है. लोग अभी तो कोई मसला ही नहीं हुआ था, या मसला पता ही नहीं चल रहा था, बहुत सारी लोग अलग अलग वीडियो दे रहते हैं, हर एक अपने अपनी जबानी या अपने अपनी मन मुताबिक कोई भी डिटेल देते थे, लेकिन जो आज की डिटेल है, या जो आज का व कि यही वीडियो क्लिप में आपके सामने प्ले करोगा हर एक के लिए आज बहुत ही बड़ी खुश खबरी है जिन लोगों के पास थोड़ा सा जमीन है उनके पास कोई भी नहीं आएगा लेकिन जुनों ने बहुत सारा जमीन हडब किया है गौवर्मेंट का उन्हीं का यह अ जो और या जमू महानगर में जो आम लोग हैं जिन के पास किसी के पास दो मरले, पांच मरले, दस मरले ऐसे कुछ जगा है उनको कोई नुकसान नहीं होने वाला है ओनरेबल हाई कोट जो जमू कश्मीर के हैं उनकी एक डिरेक्शन है जिज्मेंट है और बड़ी पुरानी जिज्मेंट है कोई सरकारी आदेश नहीं है ओनरेबल हाई कोट जमू कश्मीर के पहले सिंगल बेंच फिर डबल बेंच ने निरने दिया और फिर सरकार को ये कहा कि ये अमल क्यों नहीं हुआ है तो एड़ोकेट जनल साभ ने कहा है कि जो आम जन मानस है जो गरीब लोग है गाउं में हैं शहर में हैं आम जन मानस गरीब हैं कुछ मद्यम वरगिये भी हैं जिनके पास अगर कहीं थोड़ी थोड़ी जमीन है तो उसको कहीं कोई दिक्कत परशानी नहीं आने वाली है लेकिन जो माफिया है माफिया जिनोंने हजारों कनाल जमीन सेंकडों कनाल जमीन चाए वो स्केट लेंड हो चाए घास चराई हो जंगल की जमीन हो सेंकडों कनाल हजारों कनाल जो इल्लीगल गैर कानुमी तरीके से गलत तरीके से जो जमीन कभजा की गई है मैं आप से ही पूछता हूँ क्या वो छोड़वानी चाहिए नहीं और इसमें बड़े बड़े नेता हूँ कि जाता हूँ पहला नंबर पहला नंबर पर आम जनता को देखो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करना ये हर एक लिए बहुत ही बड़ी खुश खबरी है कि आखरकार सभी को ये पता चला कि किन लोगों के लिए ये इशू हुआ था किन लोगों के लिए इस बात पे जादा जोर देना पड़ा लेकिन इस वीडियो को जादा से करना हर तक ये पहुंच जाए जिन के पास थोड़ा सा जमीन हो था यहीं तक हम मिलें के उसी वीडियो में तर तक के लिए आफ वेट कीजिए